Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बेटा 7th क्लास की वर्कशीट है, नाइन्थ मैथ्स की Hindi Medium की। तो यहाँ पर आपको फ्रैक्शंस के बारे में बताना है कि कौन सा फ्रैक्शन किस प्रकार का होता है। तो उचित फ्रैक्शन वो होता है जिसमें न्यूमरेटर की वैल्यू छोटी होती है डिनोमिनेटर से, तो ये तो हो गया उचित भिन्न जो यहाँ लिखा है आपने। अनुचित वो होता है जहाँ न्यूमरेटर की वैल्यू बड़ी हो जाती है, तो ये हो गया अनुचित। जहाँ एक आ जाता है उसे इकाई भिन्न कहते हैं हम लोग, और जो ये है इस तरीके की वैल्यू को मिश्रित भिन्न कहते हैं। उसके बाद आपको ये करना है कि जब भी, भी एडिशन करनी हो और अगर डिनोमिनेटर समान हो तो सीधा न्यूमरेटर को ऐड कर दीजिए, तो इसका आंसर हो जाएगा सेवन बाय फाइव। ठीक है, अगर ऐड करते वक्त आपको दिख रहा है कि दोनों वैल्यूज़ जो हैं अलग-अलग हैं, तो पहले उनके डिनोमिनेटर को जो नीचे का अंश है उसको समान बनाएं। तो टू बाई फाइव इंटू में seven into seven plus four by seven into में फाइव इंटू में फाइव, तो ये हो जाएगा थर्टी फाइव और ऊपर आ जाएगा fourteen plus twenty by thirty five, this will be thirty four by thirty five. तीसरे क्वेश्चन में फाइव बाई सिक्स, तो फाइव बाई सिक्स को आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं फोर से और थ्री बाई एट को मल्टीप्लाई कर सकते हैं थ्री से इक्वेशन को बराबर लाने के लिए। तो चौबीस हो जाएगा और ऊपर आ जाएगा ट्वेंटी प्लस नाइन, तो twenty nine by twenty four answer हो जाएगा। ठीक, उसके बाद आपको सब्सट्रैक्शन में भी सेम रूल लगाना है, three by five minus four by five, numerator same है तो वन बाई फाइव माइनस की वैल्यू हो जाएगी सीधा सीधा। Two by five minus four by seven, तो टू बाई फाइव सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा और माइनस कर दिया जाएगा फोर बाई सेवन के फाइव से, तो fourteen by thirty five minus twenty by thirty five is equal to minus six by thirty five answer होगा। फाइव बाई सिक्स और थ्री बाई एट, तो फाइव बाई सिक्स और थ्री बाई एट को five by six multiplied by four into four minus three by eight multiplied by three into three, तो ये हो जाएगा twenty by twenty four minus nine by twenty four, this will be eleven by twenty four. So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel and keep supporting us.